नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम एक स्टील के स्क्वायर होलो पाइप का वेट कैसे निकालते हैं वो देखेंगे। इंडस्ट्री में स्क्वायर पाइप का यूज़ काफ़ी मात्रा में किया जाता है, तो हमें इसका वेट निकालना आना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इंडस्ट्री में बॉस का पता नहीं होता कब वो किस मटेरियल का वेट या फिर उसका एस्टिमेट निकालने के लिए बोल दे, तो ये टॉपिक भी हमको अपना कवर करना चाहिए। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 500 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हम एक 50 एम एम के स्क्वायर पाइप का वेट निकालेंगे, जिसका साइज है, लेंथ है उसकी 6 मीटर, विड्थ है उसकी 50 एम एम और थिकनेस है उसकी दोस्तों 5 एम एम। इसको हम दोस्तों दो तरीके से निकालेंगे, जैसे भी आपको अच्छा लगे आप वैसे इसको निकाल सकते हैं। दोस्तों वेट निकालने का फॉर्मूला होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। तो पहले हम इस पाइप का वॉल्यूम एक साथ निकालेंगे, तो हमें इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया है, ए और बी, और इसकी डिमेंशंस इस पे मेंशन कर दी हैं। ए है दोस्तों 50 एम एम और बी है 40 एम एम। आप इसको ऐसे अज्यूम करके चलें कि जैसे इस पाइप को हमने एक कॉर्नर से काट के खोल दिया हो, यानी ये एक शीट की तरह बन गया है। तो हमने इन सारी डिमेंशंस को ऐड करना है, तो हमारे पास इसकी टोटल विड्थ आ जाएगी
Fifty plus fifty.
40 प्लस 40, यानी टोटल आ गई हमारे पास 180 एम एम। इसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है, फॉर्मूला अप्लाई करना है, length into width into thickness into steel density. Steel की डेंसिटी होती है 7850 केजी पर एम क्यूब। तो हमने क्या करना है दोस्तों, लेंथ है इसकी 6 मीटर और विड्थ है इसकी दोस्तों 180 एम एम। तो हमने इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेना है 1000 से डिवाइड करके, तो हमारे पास आ जाएगा 0.180। इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करना है इसकी थिकनेस के साथ, तो थिकनेस है दोस्तों हमारे पास 5 एम एम और इसको भी हमने मीटर में कन्वर्ट करना है 1000 से डिवाइड करके, तो हमारे पास आ जाएगा 0.005 और मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको स्टील की डेंसिटी से। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा बयालीस पॉइंट उनतालीस के जी, यानी एक 6 मीटर लंबे स्क्वायर पाइप जिसका साइज 50 एम एम इंटू पाँच एम एम थिकनेस है, तो उसका जो वेट हो जाएगा बयालीस पॉइंट उनतालीस के जी। तो अभी हम दोस्तों इसको दूसरे तरीके से निकाल के देखेंगे। अभी हमने ये जो ए और बी भाग रखा है इसका वॉल्यूम हम अलग-अलग निकालेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए भाग का वॉल्यूम निकालते हैं। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला है length into width into thickness. तो लेंथ जो है ए की वो है 6 मीटर और मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको इसकी विड्थ के साथ, तो विड्थ है इसकी 50 एम एम, इसको हमने मीटर में कन्वर्ट कर लेना है तो हमारे पास आएगा 0.050। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम इसकी थिकनेस के साथ, यानी 0.05 के साथ और मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको दो के साथ। दो के साथ हम इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं क्योंकि ये दो भुजाएं हैं, ए एक तो नीचे है और एक इसके बिल्कुल ऊपर, तो हमने इसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया। तो हमारे पास इन दोनों भुजाओं का जो वॉल्यूम है वो आ गया है, वो है 0.003 एम क्यूब। अभी हम दोस्तों ऐसे ही जो बी भाग है उसका वॉल्यूम निकालेंगे। तो लेंथ है इसकी 6 मीटर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम इसकी विड्थ के साथ, तो विड्थ है दोस्तों इसकी 40 एम एम। 40 एम एम इसलिए है क्योंकि 5-5 एम एम थिकनेस दोनों तरफ से निकल गई है, ठीक है। तो इसको भी हमने मीटर में कन्वर्ट करना है 0.040 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम इसकी थिकनेस के साथ। तो थिकनेस है इसकी दोस्तों 5 एम एम और इसको मीटर में कन्वर्ट करके आ जाएगा हमारे पास 0.005 और इसको भी हमने मल्टीप्लाई करना है दो के साथ क्योंकि इसके भी दो भाग हैं, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा 0.0024 एम क्यूब। तो हमारे पास ए और बी दोनों भागों का जो वॉल्यूम है वो आ गया है। तो अभी हमको टोटल वॉल्यूम निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों वॉल्यूम्स को ऐड कर देंगे। तो ऐड करने के बाद हमारे पास आ जाएगा 0.0054 एम क्यूब। तो हमारे पास इस पूरे पाइप का जो वॉल्यूम है, जो 6 मीटर का पीस है, इसका वॉल्यूम हमारे पास आ गया है। तो वेट का फॉर्मूला होता है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो हमने क्या करना है, 0.0054 को मल्टीप्लाई कर देना है स्टील की डेंसिटी यानी 7850 के साथ। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा बयालीस पॉइंट उनतालीस के जी। तो दोस्तों ऐसे हम इन दोनों तरीके से एक स्क्वायर स्टील के होलो पाइप का वेट निकाल सकते हैं। और अगर आपके पास नंबर्स ऑफ पाइप ज़्यादा हैं, यानी आपके पास इसी साइज के 50 पाइप हैं, तो आप क्या करेंगे, इस एक पाइप के साइज के वेट को 50 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास उसका पूरा टोटल वेट आ जाएगा और जो होगा 2119 केजी। तो ऐसे दोस्तों आप एक स्टील के स्क्वायर होलो पाइप का वेट निकाल सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.